Hello students, welcome you all on CSE subject wise. बच्चे लास्ट लेक्चर में हमने कवर किया था एप्सिलॉन एनएफए को डीएफए में कन्वर्ट किया था। उससे पहले बच्चे एक्सटेंडेड ट्रांजिशन फंक्शन को रीड किया। उससे पहले बच्चे एप्सिलॉन एनएफए को एनएफए में और what is epsilon NFA, ये सब डिटेल्स हमने डिस्कस की थी बच्चे। आज अभी उन सभी पॉइंट्स का यूज इस लेक्चर में होने वाला है बच्चे। हमें क्या फाइंड आउट करना है बच्चे, आज हम बनाने जा रहे हैं reversal automata. सपोज करो बच्चे एक स्ट्रिंग है आपकी ए बी, तो इस स्ट्रिंग का रिवर्स क्या होगा बच्चे, बी ए, राइट। ऐसे ही बच्चे सपोज करो एक लैंग्वेज है एल आपकी, start with A, start with A over A comma B, over sigma A comma B, right. तो इस लैंग्वेज में बच्चे कौन कौन सी स्ट्रिंग होगी, A double A, A B, A A B, next बच्चे A B B, triple A, means हर एक वो स्ट्रिंग जो ए से स्टार्ट हो रही है, राइट। अब बच्चे मेरे को क्या करना है, इस एल एक लैंग्वेज है, इसका मैंने स्टार्ट विद ए का ऑटोमेटा बनाया। बहुत इजी है बच्चे, ऑलरेडी हम बहुत इन डेप्थ में ऑटोमेटास बनाना सीख गए हैं अभी। देखो बच्चे स्टार्ट विद ए, राइट। अब बच्चे क्या किया, ए कोमा बी, उसके बाद में कुछ भी आए, अगर बी आता है तो बच्चे उसे मैं क्या करूंगा, ट्रैप करूंगा, राइट। तो ये था मेरा बच्चे स्टार्ट विद ए का ऑटोमेटा। आ रहा है बच्चे समझ में, state number one, state number two, state number trap, right बच्चे। अब देखो, अब इस ये है मेरी लैंग्वेज एल का ऑटोमेटा। अब मुझे क्या करना है, इस लैंग्वेज को रिवर्स करना है, एल की power R reverse. It means बच्चे एक लैंग्वेज रिवर्स कब होगी, लैंग्वेज किससे बनी है बच्चे, सेट ऑफ स्ट्रिंग से। इट मीन्स इस लैंग्वेज की अगर मैं हर एक स्ट्रिंग को रिवर्स कर दूं तो वो कौन सी लैंग्वेज होगी, एल रिवर्स। तो रिवर्स करते हैं बच्चे, तो कौन कौन सी स्ट्रिंग होगी, ए का ए, डबल ए का reverse double A, A B का reverse B A, A A B का बच्चे B A A, next A B B का बच्चे बी बी ए, नेक्स्ट बच्चे ट्रिपल ए का ट्रिपल ए, राइट। ऐसे चलता जाएगा। आ रहा है बच्चे समझ में? तो अब ये कौन सी लैंग्वेज बन गई बच्चे, ओरिजिनल लैंग्वेज क्या थी, स्टार्ट विद ए। जब इस लैंग्वेज को रिवर्स किया आपने तो ध्यान से देखना बच्चे अब क्या हो रहा है, end with A, end with A language बन चुकी है बच्चे। ये, ये कौन सी लैंग्वेज बन चुकी है बच्चे, एंड विद ए।
आ रहा है बच्चे समझ में? Over sigma equal to A comma B, over sigma equal to A comma B, right बच्चे। अब मुझे क्या करना है बच्चे, इस लैंग्वेज का, इस रिवर्सल लैंग्वेज का ऑटोमेटा बनाना है। बच्चे हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। जब हमने बच्चे कॉम्प्लीमेंटेड, देखो एक लैंग्वेज एल थी, इस लैंग्वेज का जब मैंने कॉम्प्लीमेंट बनाया तो इस लैंग्वेज का सबसे पहले मेरे पास क्या था बच्चे, डीएफए। कॉम्प्लीमेंट किसका पॉसिबल है, डीएफए का। तो बच्चे इस डीएफए पे मैंने क्या क्या ऑपरेशन परफॉर्म किए, फाइनल को बच्चे नॉन फाइनल बनाया, नॉन फाइनल को बच्चे फाइनल बनाया। आ रहा है बच्चे समझ में? तो ये मेरा बन गया था कॉम्प्लीमेंटेड डीएफए। सेम केस बच्चे, अगर मेरे को reversal automata करना है तो मुझे क्या करना होगा बच्चे, कौन कौन से ऑपरेशन परफॉर्म करने होंगे। देखो बच्चे, interchange final as initial and initial as final, right बच्चे, एंड इनिशियल एज फाइनल। आ रहा है बच्चे समझ में? जो भी आपकी, देखो यहाँ हर एक फाइनल को नॉन फाइनल बनाया था कॉम्प्लीमेंट में और हर नॉन फाइनल को फाइनल बनाया था, बट reversal automata में कंफ्यूज मत होना बच्चे, ये काम नहीं करना। आपको क्या करना है, सिर्फ जो फाइनल स्टेट है उसको इनिशियल स्टेट बना दो और जो इनिशियल है उसको फाइनल बना दो। इट मीन्स बच्चे जो इनिशियल स्टेट है उसको आपने फाइनल बनाया एंड जो फाइनल स्टेट है उसको आपने इनिशियल बनाया, राइट। सेकंड पॉइंट बच्चे, जितनी भी आपके एफए में ट्रांजिशंस हैं उनकी एज को रिवर्स कर दो, राइट बच्चे। तो आपका क्या बन जाएगा, reversal automata. अब एक दिक्कत आ सकती है बच्चे कई बार, क्या दिक्कत आती है, अब हमने क्या किया था बच्चे, फाइनल को इनिशियल बनाया था। सपोज करो आपके एफए में more than one final state है, डीएफए में more than one final state हो सकती है बच्चे, या इवन एफए में भी more than one final state हो सकती है। उस केस में आपको क्या करना है बच्चे, देखो बच्चे एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज करो कुछ ऐसा था आपका एफए, एफए मीन्स कुछ भी, डीएफए, एनएफए, एप्सिलॉन एफए, अभी हम यहाँ बात कर रहे हैं बच्चे। देखो बच्चे ये ए आया, यहाँ एक्सेप्ट करवाया बच्चे, ये बी आया तो ये एक्सेप्ट करवा दिया आपने। सपोज करो कुछ ऐसा है, राइट। अब हमने क्या किया है, इस एफए का, इस एफए का रिवर्सल एफए बनाना है बच्चे, एफए का रिवर्सल एफए, राइट। तो हमने क्या किया, इनिशियल को फाइनल कर दो, कर दिया, फाइनल को इनिशियल कर दो, कर दिया बच्चे। बट अब देखो हुआ कि एंड एज रिवर्स कर दो एज की डायरेक्शन को, ये भी कर दिया बच्चे, राइट। बट अब बच्चे more than one initial state आ चुकी है, बट ऐसा तो पॉसिबल नहीं होता बच्चे, इनिशियल स्टेट तो एक ही होती है मेरे सिस्टम में, फाइनाइट ऑटोमेटा में इनिशियल स्टेट एक ही होती है बच्चे। अगर हम बात करें ट्रांजिशन सिस्टम की, उसमें more than one final state हो सकती है। क्या है ट्रांजिशन सिस्टम वो बच्चे बाद में देखेंगे, राइट। तो अब बच्चे जब भी आपके सिस्टम में, आपके मॉडल में more than one final state आ जाए तो क्या करना है, इसने सिंपल सा बोला है एक न्यू स्टेट बनाओ, उसे बच्चे आप इनिशियल स्टेट बना दो, और जो ये गिवन, जो given more than one initial state है उनको किससे ऐड कर दो बच्चे, एप्सिलॉन से।
राइट। तो अब ये क्या बन गया आपके सामने, एप्सिलॉन एन एफ ए। इसे मैं एन एफ ए में भी कन्वर्ट कर सकता हूं, इसे मैं डी एफ ए में भी कन्वर्ट कर सकता हूं, और इस चैप्टर के बाद हम डिस्कस करेंगे बच्चे मिनिमाइजेशन ऑफ डी एफ ए, तो मिनिमल डी एफ ए भी बना सकता हूं, राइट। इसीलिए बच्चे N F A, D F A, epsilon N F A हर एक की पावर इक्वल है बच्चे, राइट। तो थर्ड पॉइंट पे फिर से चलते हैं। If there is more than one final state, okay, in original F A, अगर ओरिजिनल एफ ए में एक से ज्यादा फाइनल स्टेट है, then create a new start state, एक नई स्टार्ट स्टेट बनानी होगी। कैसे? With epsilon transition to all the accepting state. जितनी भी एक्सेप्टिंग स्टेट थी ओरिजिनल डायग्राम में, अरे एक्सेप्टिंग स्टेट बच्चे कौन सी थी? ये थी, ये थी, राइट। तो इनके लिए क्या कर दो बच्चे, एक नया स्टेट बना के एप्सिलॉन से ट्रांजिशन दे दो, क्योंकि ये एक्सेप्टिंग स्टेट reversal automata में क्या बन जाएगी, रिवर इनिशियल स्टेट बन जाएगी। आ रहा है बच्चे समझ में? तो अब हम बच्चे reversal automata बनाते हैं स्टार्ट विद ए का। देखो बच्चे स्टार्ट विद ए का डायग्राम क्या था, स्टार्ट विद ए, राइट बच्चे। तो ये था बच्चे मेरा स्टार्ट विद ए का। अब आपने क्या किया बच्चे, मुझे क्या करना है, start with A, language L थी, इसका एल रिवर्सल बनाना है, reversal automata बनाना है। तो आपने क्या किया बच्चे, सेम ऑटोमेटा रहेगा हमारे पास, इसमें कितनी स्टेट है, एक ही स्टेट, एक ही फाइनल स्टेट है बच्चे, तो, तो मुझे दिक्कत नहीं आने वाली, राइट। तो हमने क्या किया बच्चे, जो इनिशियल स्टेट थी उसको फाइनल बना दिया, जो फाइनल थी उसे इनिशियल बना दिया, राइट बच्चे। ट्रैप के बारे में कुछ भी पॉइंट नहीं है बच्चे, कुछ भी नहीं करना है, ट्रैप को एज इट इज रखो, ये लो बच्चे। बट आपको क्या करना है, ये करने के बाद जितने भी ट्रांजिशन हैं उनकी एज को रिवर्स करना है। तो ये बच्चे कैसे हो जाएगा, ए लूप तो बच्चे चाहे लूप यूं बनाओ चाहे यूं बनाओ, बात तो एक ही है बच्चे, तो आपने कैसे भी बना लो, ए कोमा बी। नेक्स्ट बच्चे इसकी भी आपको ट्रांजिशन रिवर्स करनी है, बी अगेन बच्चे ए कोमा बी। अब देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चे, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि अगर आपका एफ ए डी एफ ए था, अगर आपका एफ ए डी एफ ए था तो बच्चे उस केस में अगर कोई ट्रैप स्टेट टी है तो वो हमेशा reversal automata में क्या रहेगी बच्चे, अनरीचेबल रहेगी। क्या मैं स्टार्टिंग स्टेट से इस ट्रैप स्टेट को रीच कर सकता हूं? नहीं। आ गया बच्चे समझ में? और ट्रैप स्टेट कहाँ होती है बच्चे, डी एफ ए में ही होती है, right. First point. Second point बच्चे, क्योंकि ये अनरीचेबल है तो ये तो ना तो कुछ एक्सेप्ट करेगा, कुछ भी एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो इसका तो कोई मीनिंग ही नहीं है, राइट। सेकंड पॉइंट बच्चे, अब देखो ये कौन कौन सी स्ट्रिंग को एक्सेप्ट कर रहा है बच्चे। देखो ये end with A, end with A का एन एफ ए बना है ना, कुछ भी पहले कुछ भी आए, क्योंकि इनिशियल स्टेट अब आपकी चेंज हो चुकी है, पर हमेशा एंड किससे हो रहा है बच्चे, ए से। तो लैंग्वेज कौन सी बनी, एंड विद ए। और हमने ऊपर क्या डिस्कस किया था बच्चे, एंड विद ए ही बनेगी। आ रहा है बच्चे समझ में? क्योंकि जब भी आप किसी स्ट्रिंग का रिवर्स करते हो तो बच्चे लैंग्वेज भी चेंज हो सकती है, जरूरी नहीं हर बार हो, हो सकती है। कैसे नहीं होती ये हम चेक करेंगे एग्जांपल्स में, राइट। तो बच्चे ये जो हमारा बना ये क्या है, क्या ये डीएफए है? नहीं है। इनपुट क्या था, डीएफए, बट जरूरी नहीं है रिवर्स ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद एक डीएफए पे आपको डीएफए ही मिले। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चे, अभी तक गेट में नहीं आया है। पॉइंट क्या है कि अगर आपका इनपुट एक डीएफए है और अगर आपने उस पर reversal automata के ऑपरेशन परफॉर्म किए तो जरूरी नहीं है बच्चे जो आपको आउटपुट आएगा वो क्या आएगा, डीएफए होगा। मे और may not be, may और may not be DFA. First point तो आपको ये ध्यान रखना है बच्चे, राइट राइट बच्चे। लैंग्वेज क्या होगी, रिवर्सल लैंग्वेज एक्सेप्ट होगी। अब हम क्या करेंगे बच्चे, अगर ये डीएफए नहीं है तो मुझे पता है बच्चे ये एनएफए है और एनएफए को मैं डीएफए में बड़े आसानी से कन्वर्ट कर सकता हूं, हमने सीखा हुआ है। बट जो गिवन होगा आउटपुट बच्चे, जो आपके पास आउटपुट आएगा ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद, वो बच्चे जरूरी नहीं डीएफए हो जब आपका इनपुट डीएफए था। फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट बच्चे, एक लैंग्वेज एल थी, इसका आपने बनाया बच्चे डीएफए, राइट। अब इस अगर इस एल लैंग्वेज का आप कॉम्प्लीमेंट कर रहे हो तो हमेशा बच्चे वो डीएफए ही मिलेगा। और कॉम्प्लीमेंट करने के लिए क्या ऑपरेशन परफॉर्म किए थे, हर एक नॉन फाइनल को फाइनल और हर एक फाइनल को नॉन फाइनल, ये दो ऑपरेशन परफॉर्म करने थे बच्चे। बट जो मिलेगा फाइनली वो क्या होगा, हमेशा डीएफए होगा। बट reversal automata के केस में अगर आपने एक डीएफए है उस पर reversal automata या रिवर्सल ऑपरेशन परफॉर्म करने की कोशिश की तो हो सकता है वो डीएफए मिले और ना मिले, बट बाद में हम कन्वर्ट जरूर कर सकते हैं क्योंकि पावर सेम है एप्सिलॉन एनएफए, एनएफए और डीएफए की एक्सप्रेसिव पावर सेम है बच्चे, राइट। सेकंड पॉइंट, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था बच्चे, ध्यान रखना, ये वाला पॉइंट अभी तक गेट में नहीं आया, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट्स में लिख लेना बच्चे, राइट। तो बच्चे कॉम्प्लीमेंट और कॉम्प्लीमेंट में अगर बच्चे एक ये भी पॉइंट देखा था कि अगर एक लैंग्वेज एल है, आपने उसका उसका डीएफए बना रखा है, तो उस डीएफए पे जब कॉम्प्लीमेंटेड ऑपरेशन परफॉर्म करोगे तो वो कौन सी लैंग्वेज एक्सेप्ट करेगा हमेशा, सिग्मा स्टार माइनस एल, ये ध्यान रखना बच्चे। आ रहा है बच्चे समझ में? और एक और पॉइंट रीड किया था कि डीएफए में अगर सभी स्टेट्स को फाइनल कर दिया जाए, ऑल स्टेट्स आर फाइनल, तो कौन सी लैंग्वेज एक्सेप्ट होगी, sigma star. But in case of NFA ये जरूरी नहीं है, ये ऑलरेडी हम पॉइंट कवर कर चुके हैं बच्चे, एक बार फिर से ध्यान देना इन पॉइंट्स को, राइट। तो हमने क्या किया है बच्चे, गिवन प्रॉब्लम थी start with A, start with A, इसका बच्चे reversal automata बनाया। क्या ऑटोमेटा बन चुका है? हाँ बन चुका है बच्चे, राइट। भले ही वो एन एफ ए है, एप्सिलॉन एन एफ ए है, डी एफ ए है, बट फाइनाइट ऑटोमेटा हम बना चुके हैं, राइट। तो बच्चे इस रिवर्सल लैंग्वेज का मीनिंग क्या लैंग्वेज हुई, स्टार्ट विद ए का end with A, start with A का एंड विद ए, ये ध्यान रखना बच्चे। ऑपरेशन क्या क्या परफॉर्म करने हैं बच्चे, इनिशियल को फाइनल, सिर्फ फाइनल को इनिशियल, इंटरमीडिएट को कुछ नहीं करना। वहां हम कॉम्प्लीमेंट में नॉन फाइनल को फाइनल और हर फाइनल को नॉन फाइनल बनाते थे, ऐसा यहाँ कुछ नहीं है, सिर्फ इनिशियल को फाइनल, फाइनल को इनिशियल एंड रिवर्स करना है एज डायरेक्शंस को। और अगर more than one final state हो तो एक न्यू फाइनल स्टेट ऐड करो बच्चे, एप्सिलॉन से सबके फाइनल स्टेट के साथ ट्रांजिशन मैच कर दो। आ रहे बच्चे समझ में, ओरिजिनल एफ ए के, ना कि रिवर्सल एफ ए के, ओरिजिनल एफ ए के। आ रहा है बच्चे समझ में? तो ये है हमारा रिवर्सल ऑटोमेटा। कुछ अच्छे एग्जांपल्स बच्चे हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। थैंक यू सो मच बच्चे, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.